जय हिंद दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। मैं हूं डायनामैक्स और आज हम लोग खेल रहे हैं Pokemon Battle Revolution. तो लास्ट टाइम मैंने आप सभी को बताया था कि ये गेम कैसे डाउनलोड करते हैं, और अगर आपने ये गेम डाउनलोड नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से ये गेम आप डाउनलोड कर सकते हो। और अगर आप लोगों ने अब तक चैनल को Subscribe नहीं किया है तो जल्दी से जाइए, चैनल को Subscribe करिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए, और इस गेम को अपने बाकी सभी फ्रेंड्स के साथ भी Share कर दीजिए। तो भाई लोग, हम लोग आ चुके हैं गेम में, हमारा गेम हो चुका है स्टार्ट, और अब यहाँ हमें एक रेंटल पास मिलेगा। अगर हमारे पास निंटेंडो स्विच होता तो उससे हम कुछ पोकेमॉन्स हमारे पुराने गेम्स से, I mean Nintendo switch के दूसरे Pokemon गेम्स से हम इस गेम में पोकेमॉन्स ट्रांसफ़र कर सकते थे, बट हमारे पास वो नहीं है, हम सिर्फ एंड्रॉयड डिवाइस में खेल रहे हैं। तो हमें ये दो रेंटल पास मिले हैं, इन दो में से हमें किसी भी एक को चूज़ करना। और भाई मैं तो यार ये कैंटो वाली टीम चूज़ करूँगा, आईवीसॉर, वाटर टल, चार्मेलियन बहुत तगड़े लगते हैं यार मुझे। और ऊपर से यहाँ ड्रैगन एयर भी है, रायहॉर्न और पिजियोट है। जबकि दूसरी साइड एक भी Pokemon थर्ड एवोल्यूशन में नहीं है, तो मैं इस वाले रेंटल पास को चूज़ करूँगा। तो चलो भाई, इसके बाद हमारी बैटल स्टार्ट होगी शायद। और इसके बाद अब भी ये आंटी शायद कुछ ट्यूटोरियल वगैरह बता रही है, इसको स्किप करते हैं। तो भाई ये आंटी का पूरा ट्यूटोरियल ख़त्म हो चुका है हर चीज़ को लेके। इसके बाद हम आएंगे बैटल पे, और यहाँ जो कोलोसियम बैटल है हम वो चूज़ करेंगे, वो इस गेम की पूरी मेन स्टोरी लाइन है और वहाँ सारी बैटल्स होंगी। तो भाई लोग ये हम आ चुके हैं कोलोसियम में, और यहाँ दो हैं, एक तो शायद Main Street Colosseum open है और एक नीचे एक और था, बट हम Main Street Colosseum में बैटल करते हैं। तो भाई यहाँ लिखा है लेवल थर्टी ओपन और सिंगल बैटल, तो मतलब वन ऑन वन Pokemon की बैटल है, होने वाली है इसमें। मैंने सुना है इसमें डबल्स बैटल भी होती है, लेकिन देखते हैं वो कहाँ होती है। फ़िलहाल तो हमारी पहली बैटल स्टार्ट होने वाली है और हमारे पास हमारा रेंटल पास है, इसे ही चूज़ करेंगे। आप लोग चाहो तो दूसरा पास भी चूज़ कर सकते हो, उसमें भी काफ़ी तगड़े Pokemon हैं सिनो रीजन के। तो भाई ये हमारा गेम स्टार्ट हो चुका है, बहुत तगड़ा लग रहा है यार, नॉकआउट बैटल वन ऑन वन। ये हैं हम, और भाई ये है हमारी Pokemon टीम। और अब हम अपोनेंट की Pokemon टीम की बैंड बजाने वाले हैं यार। इनके पास स्टार्टिंग में दो फायर टाइप्स हैं, तो वाटर का आना तो पक्का। तो चलो भाई लोग, यहाँ मैंने अपने तीन पोकेमॉन्स की टीम चूज़ कर ली है। पहला वाला काफ़ी चांसेस हैं कि फायर टाइप हो, क्योंकि उनके दो पोकेमॉन्स फायर टाइप थे।
तो भाई बैटल स्टार्ट होने वाली है। बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ यार मैं इसके लिए, क्योंकि बहुत शानदार गेम था। इसका बहुत टाइम से इंतज़ार कर रहा था मैं खेलने के लिए। और भाई Main Street Colosseum की नॉकआउट बैटल, पहली बैटल स्टार्ट हो चुकी है हमारी। और भाई आप लोग देख रहे हो ना कि क्या मस्त ग्राफिक्स हैं यार गेम के। आई I mean mean, मज़ा आने वाला है यार। तो यहाँ हमारा वाटर वाटर पल्स है इसके पास, इसी मूव को यूज़ करेंगे हम। एक वाटर पल्स में तो निपट ही जाएगा। ओ भाई पोनेटा ज़्यादा फास्ट है, फायर स्पिन यूज़ किया इसने। ओ भाई ज़्यादा डैमेज नहीं दिया इसने। चलो ये आई वाटर पल्स यार, देख रहे हो क्या मस्त लग रही है यार इस गेम में। ओ भाई वन हिट के और पोनेटा एक हिट में निपट चुका है, बहुत सही। चलो देखते हैं इनका दूसरा Pokemon कौन सा है। इनका दूसरा Pokemon है स्मेयरगल। तो चलो क्या करें, स्विच करें क्या? करते हैं यार, मैं सोच रहा हूँ ड्रैगन एयर से बैटल करते हैं थोड़ी देर वाटर टर्टल की जगह। हालांकि वाटर टर्टल से बैटल कर लेनी चाहिए थी यार मुझे। उसके पास रॉक स्मैश है, फाइटिंग टाइप मूव है, स्मेयरगल नॉर्मल टाइप है, तो काफ़ी ज़्यादा डैमेज देता उसे। तो यहाँ स्मेयरगल ने नेचर गिफ्ट नाम का मूव यूज़ किया है। मुझे नहीं लगता है ज़्यादा डैमेज देगा ड्रैगन एयर को। सबसे सही चीज़ तो यार ये है कि ड्रैगन टाइप Pokemon बहुत ज़्यादा टाइप से इम्यून रहता है। I mean काफ़ी ज़्यादा टाइप के मूव्स का असर होता ही नहीं है इस पर। ओ भाई ड्रैगन एयर के पास बहुत तगड़े मूव हैं, ड्रैगन ब्रेथ है, ड्रैगन ब्रेथ ही यूज़ किया है हमने। और ये ड्रैगन ब्रेथ गई और ये हिला के रख दिया स्मेयरगल को। काफ़ी ज़्यादा डैमेज दिया स्मेयरगल को, बट स्मेयरगल ज़िंदा बच गया। शॉक वेव भी है, ट्विस्टर भी है। चलो ट्विस्टर ट्राई करें एक बार, देखते हैं ट्विस्टर क्या करता है। ओ भाई इसने हिडन पावर यूज़ कर दी यार, लेकिन इसका भी कोई असर नहीं। इसकी हिडन पावर शायद ग्रास टाइप की थी, इसलिए कोई इफेक्ट नहीं हुआ। और भाई ये ट्विस्टर आया, थोड़ा सा और बचा है, एक आखिरी मूव और और स्मेयरगल गया। ये बाकी Pokemon बैटल्स की तरह नहीं हो रही, बट फिर भी यार बहुत ज़्यादा सही लग रहा है यार देखने में। आई I mean mean, बाकी जितने भी गेम्स खेले हैं हमने उनमें Pokemon खड़े खड़े अटैक कर देता था, ना कुछ मोशन होता था ना कुछ और। लेकिन इस गेम में जो मोशन हो रहा है वो बहुत सही लग रहा है यार। और एक शॉक वेव, शॉक वेव भी बहुत सही तरीके से जा रही है यार यहाँ। और स्मेयरगल को चमका दिया और स्मेयरगल निपट चुका है। बाबा पेंटर साहब की तो बैंड बजा दी भाई। बहुत सही तरीके से लीड चल रही है यार, मुझे नहीं लगता ये अब कुछ भी कर पाएंगे हमारे अगेंस्ट में। और इनका आखिरी Pokemon आ चुका है चिमचाम। तो भाई यहाँ तो स्विच करना ही है हमें। ड्रैगनेयर से चाहे तो हरा सकते हैं, क्योंकि ड्रैगन टाइप पे फायर टाइप मूव्स का ज़्यादा डैमेज तो होगा नहीं। फिर भी मैं सोच रहा हूँ वाटर टर्टल को बुला लेते हैं और एक वाटर पल्स में इसे भी निपटाते हैं। वैसे दूसरी साइड में प्रिम्पलप, मॉनफर्नो भी था, ग्रॉटल था, स्टारली था, नहीं स्टारली नहीं, स्टारी स्टारेविया था शायद, हाँ स्टारेविया था शायद, और लक्सियो था, और एक आखिरी Pokemon कौन सा था, गबाइट था। सही थे यार, उस साइड भी काफ़ी तगड़े पोकेमॉन्स थे। बट यार मुझे कैंटो वाली टीम ज़्यादा पसंद है यार। और ये देख रहा हो आप चिमचा किस तरह से आ के पंचेस मार रहा है हमें। ये चीज़ दूसरे गेम्स में देखने को नहीं मिलेगी यार। और अब जिसका हमें इंतज़ार था, वाटर पल्स आ चुकी है और यहाँ चिमचाम निपटने वाला है। ये वन हिट के हो चुका है चिमचा। ओ भाई बेहोश हो गया। बहुत सही यार, ये जो एनिमेशन है ना ये बहुत सही लगता है। और भाई इसके साथ हम लोगों ने हमारी पहली बैटल जीत ली है कोलोसियम की। अब मैं सोच रहा हूँ थोड़ा स्किप करके हम आगे बढ़ते हैं। तो भाई ये है हमारी नॉकआउट फाइनल बैटल कोलोसियम की। और यहाँ हमारी बैटल होने जा रही है एक बंदी से जो पाचीरिसू टाइप की हेयर स्टाइल है जिसकी, और उसके पास पाचीरिसू भी है, साथ ही साथ कर्लिया भी है, बॉन्सले, जिगलीपफ, लव डिस्क और लक्सियो। तो भाई यहाँ मैं सोच रहा हूँ कि रायहॉन को लेकर चलूँ। तो भाई इस बार मैंने चूज़ कर लिया है रायहॉन को, आइविसॉर को और चार्मेलियन को। तो भाई बहुत तगड़ी बैटल होने वाली है। अपोनेंट के पास पाचीरिसू है, तो अगर हम उसके अगेंस्ट में आइविसॉर को या फिर रायहॉन किसी को भी लेके जाएंगे तो उसके इलेक्ट्रिक टाइप मूव ज़्यादा इफेक्टिव नहीं रहेंगे। तो Main Street Colosseum की फाइनल बैटल स्टार्ट हो चुकी है।
ये देख रहा हूँ, ये बंदी मस्त लग रही है यार, बट फिर भी क्या करें, हराना तो पड़ेगा ही। और इसका पहला Pokemon है जिगली पफ, उसके अगेंस्ट में हमने यूज़ किया है रायहॉर्न को। तो भाई यहाँ डिग तो होगा ही इसके पास। तो भाई यहाँ इसके पास डिग तो है ही, साथ साथ आइस फैंग भी है और प्रोटेक्ट और हॉर्न अटैक भी है। तो डिग यूज़ करते हैं स्टार्टिंग में। डिग भयानक डैमेज देता है भाई। May be Jigglypuff one hit KO हो जाए। और ये जिगली पफ ने जायरो बॉल यूज़ किया है। तगड़े मूव्स दे रखे हैं यार इन लोगों ने जिगली पफ को भी। ओ भाई डिग मस्त लग रहा है यार। और ये जिगली पफ की बैंड बज गई यार, वन हिट केओ हो चुका है। ओ भाई ये तो पिचक गया यार फुग्गे की तरह। सही था रे, बहुत सही, पिचका दिया एक हिट में। और अब यहाँ इनका दूसरा Pokemon आया है लव डिस्क, जो कि एक वाटर टाइप है। यहाँ हमें स्विच करना पड़ेगा। आईवीसॉर को बुला लेते हैं यहाँ पे यार, निपटा देगा बड़े आराम से। आईवीसॉर की सबसे सही बात मुझे क्या लगती है, बीच में एक दो बैटल्स मैंने करी थी जिनमें मैंने अपोनेंट को, इसके पास टॉक्सिक भी है, अपोनेंट को पॉइजन कर दिया था। दूसरा लीच सीड भी है इसके पास, तो लीच सीड भी यूज़ कर दिया था। तो आईवीसॉर हर टर्न में हील हो रहा था और हर टर्न में अपोनेंट को भयानक डैमेज हो रहा था यार। तो इस चीज़ के लिए आईवीसॉर बहुत सही है, थोड़ा स्लो है बट भाई बहुत दमदार है यार, बहुत ज़्यादा दमदार है। बाकी कट और मैजिकल लीफ भी ठीक ठाक डैमेज दे देते हैं। कट में तो भाई मस्त भागता हुआ आता और धम से मारता है रे अपोनेंट को। और ये आई हमारी मैजिकल लीफ, बस इसमें निपट जाना चाहिए। बच गया यार लव डिस्क, तगड़ा डिफेंस है यार इसका। कोई दूसरा वाटर टाइप होता तो शायद निपट जाता। चलो कोई दिक्कत नहीं, अब निपट जाएगा। तो ये लव डिस्क ने वाटर पल्स यूज़ किया है इस बार, ये ज़्यादा कुछ भी डैमेज नहीं देगा। लेकिन यार क्या भयानक तरीके से फेंक देता है यार ये आईवीसॉर को। कोई दिक्कत नहीं, ये मैजिकल लीफ में निपट ही जाना चाहिए यार, ये कोई चांस ही नहीं है बचने का। और ये लव डिस्क गया काम से, बाय बाय लव डिस्क। और यहाँ आ चुका है इनका लास्ट Pokemon, चलो देखते हैं कौन सा है वो। और भाई वो है लक्सियो।
इंटिमिडेट एबिलिटी है यार, इस गेम में एबिलिटीज़ भी हैं। तो यार पता नहीं क्यों सोच रहा हूँ मैं कि स्विच कर लूँ, लेकिन चलो। ओ भाई आइस फैंग है इसके पास। मुझे लग रहा था सिर्फ इलेक्ट्रिक टाइप मूव्स होंगे, बट यहाँ आइस फैंग भी है इसके पास, तो आईवीसोर को भयानक डैमेज देगा यार ये। स्विच करना पड़ेगा यार नेक्स्ट टर्न में, इसे स्विच कर लेंगे, वरना ये तो निपटा देगा यार आइस फैंग से। इलेक्ट्रिक टाइप मूव्स भी होंगे। चलो रायहॉन को ही बुलाते हैं, रायहॉन सही रहेगा। एक डिग में रायहॉन निपटा देगा यार इसे, मुझे ऐसा लग रहा है। एक डिग से ज़्यादा नहीं लगेगा। और भाई रायहॉन आ चुका है हमारा पूरे जोश में, और लक्सियो फिर से आइस फैंग यूज़ कर रहा है, लेकिन मिस हो गया इस बार। इस गेम में भी मूव्स मिस होते हैं। चलो भाई अच्छा हुआ कि मिस हो गया, और अब हमने डिग यूज़ कर लिया है। अब की बार तो निपट जाएगा यार। अच्छा अभी भी आइस फैंग यूज़ करेगा, फास्ट से यार, थोड़ा थोड़ा एडवांटेज तो मिलना ही चाहिए। चल भाई तेरा आखिरी अटैक भी हो गया, और अब लक्सियो गया काम से। स्वैगर यूज़ कर रहा है यार ये, बढ़िया मूव्स है यार लक्सियो के पास भी इस गेम में। ओ भाई लक्सियो गया यार, बहुत सही खेला बट लक्सियो निपट गया। तो भाई इसी के साथ कोलोसियम की फाइनल बैटल जीत चुके हैं हम। तो भाई फ़िलहाल तो हमारे पास ये छः पोकेमॉन्स ही हैं, लेकिन गेम को आगे खेलने पर हमें और ज़्यादा पोकेमॉन्स भी मिल सकते हैं। चलो देखना पड़ेगा यार वो तो खेल के। लेकिन हमने हमारा पहला कोलोसियम क्लियर कर लिया है, और इसके बाद हमें शायद कुछ रिवॉर्ड्स वगैरह भी मिलेंगे। मे बी कुछ नए कैरेक्टर्स अनलॉक हों या कुछ और भी चीज़ें अनलॉक हो सकती हैं। तो भाई लोगों, अगर आप लोगों को गेम पसंद आया है तो जल्दी से चैनल को Subscribe कर दो, वीडियो को लाइक कर दो और अपने बाकी सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को Share कर दो। तो भाई यहाँ फर्स्ट कोलोसियम क्लियर करने पे मुझे 325 पॉइंट्स भी मिले हैं और नया एक कोलोसियम वाटरफॉल कोलोसियम नाम से अनलॉक भी हुआ है। तो नेक्स्ट टाइम हम वहाँ बैटल करेंगे, मे बी वहाँ डिफरेंट स्टाइल्स देखने को मिले। तो चलो मिलते हैं अगली बार। Thanks for watching.